फेशियल से भी ज़्यादा ग्लो लाना चाहते हैं तो हमारे किचन में रखे कुछ सामान का आपको यूज़ करना है और स्किन पर इंस्टेंट ग्लो आएगा, चेहरे का सारा मेल एक बार में ही रिमूव हो जाएगा। तो इसके लिए आपको लेना है बेसन, ग्राम फ्लोर। नेक्स्ट मैंने लिया है वीट फ्लोर, गेहूँ का आटा जिनकी हम रोटी बनाते हैं। एक चम्मच आपको लेना है बेसन, एक चम्मच आपको लेना है ग्राम फ्लोर। इसके बाद में आपको इसमें ऐड करना है चावल का आटा। चावल का आटा हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और बेसन हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, चेहरे का सारा मेल कालापन दूर करता है। स्किन पर यदि बहुत ज़्यादा डलनेस है, सन टैनिंग है, इनको दूर करता है और गेहूं का आटा हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, चेहरे पर चमक लाता है, चेहरे का मेल दूर करता है। नेक्स्ट आपको इसमें जो इंग्रेडिएंट ऐड करना है वो है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जैसे ही सर्दी आ जाती है सभी की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। ग्लिसरीन हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाती है, चेहरे पर ग्लो लाती है, स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है ये ऑल स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है। नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड किया है एलोवेरा जेल पतंजलि का। आप चाहें तो प्लांट वाला भी यूज़ कर सकते हैं। यदि आपकी स्किन भी बहुत ज़्यादा डल हो जाती है, चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो लाना चाहते हैं, बिल्कुल नेचुरली नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके आप चाहते हैं कि आप केमिकल वाली चीज़ों का यूज़ बिल्कुल नहीं करना चाहते हैं, तो आप ये रेमेडी का ज़रूर यूज़ करें। फेस पर जितना भी मेल होगा, स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई होगी, चेहरे को सॉफ्ट बनाने के लिए ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बहुत आसानी से आप इसको बनाकर यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है कस्तूरी हल्दी, वाइल्ड टर्मरिक। कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, स्किन को निखारती है, तो कस्तूरी हल्दी ज़रूर ऐड करना है। और कस्तूरी हल्दी आप चाहें तो अम्बा हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है दही। दही हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, ड्राइनेस को दूर करता है, स्किन से झाइयाँ झुर्रियों को दूर करता है, काले दाग धब्बे, झुर्रियाँ, काले निशान, स्किन बहुत ज़्यादा डल हो जाती है, चेहरे पर फाइन लाइन्स रिंकल दिखने लग जाते हैं, तो उनको दूर करके स्किन को टाइट बनाता है, यंग बनाता है, समय से पहले चेहरे से झुर्रियों को दूर करता है, झाइयों को भी दूर करता है। यदि आप दही का रेगुलरली यूज़ करते हैं तभी आपको रिजल्ट मिलता है। दही हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन से मैल गंदगी को दूर करके स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है दही। अब आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत अच्छे से आपको इसको मिक्स करना है।
और पुराने टाइम से ही लोग इन चीज़ों का यूज़ करते आ रहे हैं और ये बिल्कुल नेचुरल होती है। इसको टीनेजर से लेकर कोई भी एज के लोग इसका यूज़ कर सकते हैं और इसको जेंट्स, गर्ल, बॉय कोई भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही नेचुरल है और कोई केमिकल नहीं है। फेस यदि डल हो जाता है, चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो लाना हो और अचानक कहीं जाना हो, टाइम भी नहीं हो, तो आप ये बनाकर इंस्टेंटली अपने फेस पर ग्लो ला सकते हैं। तो इसको अप्लाई करने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है, क्लीन कर लेना है। इसके बाद में आपको इसको अपने फेस पर अप्लाई करना है। अप्लाई पूरे फेस पर अच्छे से कर लेना है। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट मैंने ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल हैं, हमारे घर के हैं, किचन के हैं और इसको किसी भी एज के लोग यूज़ कर सकते हैं, टीनेजर से लेकर किसी भी एज के लोग यूज़ कर सकते हैं। तो आपको सिंपल अपने फेस पर इसको अप्लाई करना है और जब भी आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल लगती है तभी आप इसको बनाकर यूज़ कर सकते हैं और आप इसको जितना चाहें उतना अप्लाई कर सकते हैं। वीक में एक से तीन चार बार या आप चाहें तो इसका एक दिन छोड़कर रोज़ यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और नेचुरल है। ख़ास बात यही है कि ये नेचुरल है, ये इसमें कोई ऐसा इंग्रेडिएंट ऐड नहीं करा है जो आपकी स्किन को हार्म करे। तो बस आपको इसको सिंपल अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है। यदि आपके पास में कस्तूरी हल्दी नहीं है, वाइल्ड टर्मरिक, तो आप इसकी जगह पर एक पिंच किचन की हल्दी ऐड कर सकते हैं। इससे ज़्यादा आपको ऐड नहीं करना है। तो अच्छे से मैंने पूरे फेस पर इसको अप्लाई कर लिया है। 20 मिनट तक फेस पर लगाकर छोड़ दें। इसके बाद में आपको क्या करना है, रोज़ वाटर लेना है, गुलाब जल। आप चाहें तो कच्चे दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने रोज़ वाटर लिया है। इससे आपको अपने पूरे फेस को डेप डेप करके गीला कर लेना है। फेस को अच्छे से पूरे फेस को गीला करने के बाद में आपको नीचे से ऊपर की ओर अच्छे से मसाज करना है। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों का यूज़ करना है, ज़्यादा आपको रगड़ कर मसाज नहीं करना है। मसाज करने से हमारी स्किन पर जो भी डेड स्किन होगी वो रिमूव हो जाएगी, डेड सेल्स रिमूव हो जाएंगे, चेहरे से वाइट हेड्स दूर होंगे। नोज़ के आसपास अच्छे से मसाज करें। पूरे फेस पर आपको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है, अच्छे से मसाज करना है और मसाज कम से कम आपको 10 मिनट तक अच्छे से मसाज करें। आप चाहें, आपके पास टाइम नहीं है तो आप 5 मिनट तक ज़रूर मसाज करें। अच्छे से मसाज करने के बाद में नॉर्मल वाटर से आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है। आप देख सकते हैं मेरा फेस एकदम क्लीन हो गया है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इसी तरह से आप भी अपनी skin care करना चाहते हैं तो इस रेमेडी का ज़रूर यूज़ करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.